इस बीच जुलाई के दौरान गाड़ियों की बिक्री की ग्रोथ अब घटती दिख रही है। ऑटो कंपनियों ने अब गाड़ियों के ऊपर डिस्काउंट भी शुरू कर दिए हैं। इस बार जिस तरह के डिस्काउंट दिए जा रहे हैं वो पिछले साल के मुकाबले करीब दोगुने हैं। मारुति, हुंडई, टाटा, स्कोडा और होंडा सहित अधिकतर ऑटो कंपनियों की तरफ से डिस्काउंट दिए जा रहे हैं। संभावना ये है कि ये डिस्काउंट सेल आगे आने वाले त्योहारी सीजन में भी बनी रह सकती है। सेल का मकसद ऑटो डीलर्स के पास पड़ी भारी इन्वेंट्री को कम करना भी है। जुलाई के दौरान ऑटो डीलर्स के पास कारों की इन्वेंट्री बहत्तर दिन की ज़रूरत के बराबर पहुंच गई है। क्या आप ये मान के चलें कि गाड़ियों के डिस्काउंट और ज़्यादा बढ़ने वाले हैं, क्योंकि जिस तरीके से इन्वेंट्री बढ़ती हुई दिखाई दे रही है?
जी देखिए, डिस्काउंट ऑलरेडी जो हैं वो दो हज़ार बीस के बाद सबसे ज़्यादा ऊपरी स्तर पर देखने को मिल रहे हैं। मारुति हो, दूसरी ब्रांड्स हो, सभी आ, ने अपने जो डिस्काउंट्स हैं वो घटाए। डिस्काउंट आए क्यों हैं, इसकी दो तीन वजह हैं। देखिए, पिछले साल पेंटअप डिमांड थी, सेमीकंडक्टर की शॉर्टेज थी, लॉकडाउन के बाद जो डिमांड स्क्वीज हुई थी वो एकदम निकली। जब वो डिमांड एकदम निकली तो कार की बिक्री का एक नया रिकॉर्ड बीते वित्त वर्ष में बना, लेकिन उसके बाद से जो डिमांड थी वो स्लो डाउन फेज में चली गई।
बना
अब डिमांड बहुत तेजी से आगे बढ़ती नहीं दिख रही है। बहुत सारे ऐसे मॉडल्स हैं जो लाइन में लगे हैं लॉन्च होने के त्योहारी सीजन से पहले। यही वो त्योहारी सीजन होता है, अगले महीने ओनम होगा केरला में, वहां से दरअसल फीता कटेगा त्योहारी सीजन का सही मायने में। नवरात्र आएंगे, दिवाली आएगी और लोग यही वो समय होगा जब सबसे ज़्यादा कारें खरीदी जाती हैं। उससे पहले ही इन्वेंट्री अगर रखी हुई है, तीन लाख की इन्वेंट्री मोटे तौर पर मानी जाती है कि तीस दिन के लिए पर्याप्त है, इन्वेंट्री एक लाख ज़्यादा है। एक वहां समझने की बात यह है कि अगर नए मॉडल लॉन्च होने वाले हैं तो डीलर्स को उनके लिए पैसा चाहिए, लिक्विडिटी चाहिए होगी, जिससे कि वो नए मॉडल्स को अपने पास रख पाएं।
बिल्कुल
पहली बात, वो लिक्विडिटी कैसे आएगी? जब ये स्टॉक बिकेगा। अगर ये स्टॉक नहीं बिका तो लिक्विडिटी कैसे आएगी? ये पैसा आता कहां से? ये पैसा आता है डीलर्स के पास बैंकों से, एन बी एफ सी से, जहां से वो फाइनेंस कराते हैं। तो एक तो उन्हें ऊंचे ब्याज, अभी आपने कहा एम सी एल आर बढ़ रहा है, एक तो उनको ऊंचे ब्याज की वजह से उनकी लागत बढ़ रही है, वो फाइनेंस कराकर गाड़ियां रखे हुए हैं।
बढ़ गई है।
अगर वो ये गाड़ियां नहीं बेचेंगे तो सीधी सी बात है उनकी जो कॉस्ट ऑफ प्रोडक्ट है वो लगातार बढ़ती जाएगी, खर्चे लगातार बढ़ते जाएंगे। और दूसरी तरफ चिंता क्या है कि त्योहारी सीजन में जो नए मॉडल आ रहे हैं उनको खरीदने के लिए पैसा कहां से आएगा? अगर पैसा पुराना यहीं फंसा है तो वहां से वो खरीदने के लिए पैसा कहां से आएगा? तो यही वजह है कि ये बड़े बड़े डिस्काउंट दिए जा रहे हैं। ये माना जा रहा है कि त्योहारी सीजन में अगर मांग नहीं निकली तो शायद ये जो पूरा कार का बाजार है इसमें सन्नाटा गहरा हो सकता है। यहाँ पर शायद डिस्काउंट इसीलिए बड़े बड़ी कंपनियां, सारी बड़ी कंपनियां डिस्काउंट लेकर आई हैं। अभी कुछ दिन पहले आपको याद होगा टाटा ने हैरियर पर सत्तर हज़ार का डिस्काउंट दिया, उसके बाद फिर अब डिस्काउंट लेकर आ रही हैं। तो ये सारी कंपनियां डिस्काउंट जो लेकर आ रही हैं वो इसलिए आ रही हैं कि किसी तरह से ये जो इन्वेंट्री है इसको क्लियर किया जा सके, जिससे कि होलसेल जो सेल है कम से कम उसको पुश मिल सके।
जी। और तो इसका मतलब ये हुआ कि अगर आप गाड़ी लेने का प्लान बना रहे हैं और अब तक नहीं ले पाए हैं तो ये आपके लिए सही समय है इस डिस्काउंट का फ़ायदा उठाइए और त्योहारी सीजन में आप गई नई गाड़ी जो है वो लेकर के आ सकते हैं। इस बीच कैपिटल मार्केट रेगुलेटर सेबी ने निवेश सलाहकारों और विश्लेषकों के लिए नए नियमों का प्रस्ताव दिया है। प्रस्ताव में यह कहा गया कि निवेश सलाहकार या विश्लेषक अपनी राय बनाने या रिसर्च करने के लिए किसी तरह के आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस टूल का इस्तेमाल करता है तो उसकी जानकारी उसे अपने ग्राहकों को देनी होगी। आ, सेबी ने ये कदम उठाया क्यों आखिर, और क्या इसमें, क्योंकि बहुत अब तो इतने सारे आ, टूल आ गए हैं जिसमें कि जिसका जिसमें एनालिस्ट को कुछ कहने की जरूरत ही नहीं, सब कुछ स्टॉप लॉस क्या होंगे, टारगेट क्या होंगे, क्या इसको बताने की जरूरत पड़ेगी?
जी बिल्कुल, देखिए क्या है कि सेबी ने ये जो प्रपोज किया है रजिस्टर्ड इन्वेस्टमेंट एडवाइजर और रिसर्च एनालिस्ट के लिए, समझना बहुत ज़रूरी है, बहुत बहुत ज़रूरी फैसला है मेरे हिसाब से ये। क्यों ये ज़रूरी फैसला है कि जब कोई भी निवेशक अगर किसी रिसर्च एनालिस्ट से या किसी एक्सपर्ट से जब वो अपना पोर्टफोलियो लेकर जाता है या कोई सलाह लेता है पर्टिकुलर किसी एक स्टॉक पर, तो वो ये मानकर चलता है कि ये इस ये जो विशेषज्ञ है ये पूरी तरीके से उस कंपनी की बैलेंस शीट को, उसके चार्ट को या जो भी चीज़ें हैं उस म्यूचुअल फंड को गहराई से पढ़ रहा है, जान रहा है, समझ रहा है और उसके आधार पर हमको सलाह दे रहा है।
सलाह दे
सेबी ये कह रहा है कि अगर आप ये सब करने में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का आ, का की मदद ले रहे हैं तो आप ये बात अपने क्लाइंट को जरूर बता दीजिए कि बॉस हमने एक इस तरीके के इंडिकेटर बनाए हैं, इस तरीके के रूल सेट किए हैं ए आई में, और ए आई में रूल सेट करने के बाद जो रिजल्ट निकल के आए हैं उसके आधार पर हमारी ये रिसर्च रिपोर्ट है।
प्रयोग करते हैं,
अब आप इसको दोनों तरह समझ सकते हैं। आप ये भी कह सकते हैं कि सर आदमी गलती कर सकता है, मशीन नहीं कर सकती, तो हमने ए आई के माध्यम से ये रिसर्च कर कर आपको इस बैक्ड ये ए आई रिसर्च बैक्ड रिपोर्ट है और इस रिपोर्ट पर आप भरोसा कीजिए। दूसरा पक्ष इसका ये हो सकता है कि लोग ये मानेंगे कि बॉस आपने तो एक इंडिकेटर लगाया उसके आप सबको तोल दे रहे हैं, जबकि हर कंपनी की स्थिति अलग है। तो आप गहराई से तो विश्लेषण तब करेंगे, विशेषज्ञ आप तब बनेंगे जब आप अपनी जो पूरी आपकी क्षमता है वो आप उस कंपनी पर या उस पोर्टफोलियो पर या उस म्यूचुअल फंड पर कुछ भी मान लीजिए उस पर आप लगाएंगे, उस प्लान पर, उस स्कीम पर, उस बीमा पर, जो भी आप सलाह लेना चाहें जब आप उस पर लगाएंगे तब हम मानेंगे। तो सेबी ये चाहता है कि अगर आप ए आई टूल्स का इस्तेमाल करते हैं तब आप आ, अपने ग्राहकों को ये स्पष्ट रूप से बता दें कि हमने इस इस तरीके के सॉफ्टवेयर सब्सक्राइब किए हैं, इन इन ए आई टूल्स का इस्तेमाल कर रहे हैं और ये जो भी हम आपको रिकमेंडेशन दे रहे हैं या जो भी खरीदने बेचने रखने की सलाह दे रहे हैं वो इसके आधार पर दी जा रही
लेकिन इसमें तो फिर आइडेंटिफाई करना तो सेबी के लिए ही मुश्किल होगा। मान लीजिए कोई व्यक्ति ए आई का इस्तेमाल करके कोई रिकमेंडेशन दे रहा है, उसने अपने ज्ञान से वो रिकमेंडेशन दी है या ए आई के कहने पर दी है, इसको तो कैसे आइडेंटिफाई किया जाए? ये तो बड़ा मुश्किल चैलेंज होगा।
है। जी बिल्कुल, देखिए टेक्नोलॉजी का जो इनोवेशन है ये हमको समझना होगा कि अगर आप ए आई टूल जैसे एल्गो ट्रेडिंग है, ये पूरी तरीके से ए आई बेस्ड है। मैं आपको एक बहुत छोटे से एग्जांपल से समझ समझाता हूं जिससे आप पूरी बात आराम से समझ जाएंगे। देखिए स्टॉक मार्केट की बात करते हैं। स्टॉक मार्केट में हम चार्ट्स पढ़ते हैं, टेक्निकल चार्ट्स पढ़ते हैं, उस पर बाय और सेल के लेवल निकालते हैं। तो हम ये पता करते हैं कि ठीक है, हमने कभी सपोर्ट देखा, कभी रेजिस्टेंस देखा, कभी चैनल बनाकर देखा, कभी बहुत तरीके के कप एंड हैंडल, तमाम तरीके के पैटर्न होते हैं जिनको पढ़कर एक इंडिविजुअल निकाल रहा है। ए आई चार्ट कैसे पढ़ेगा? ए आई चार्ट पढ़ेगा जो फॉर्मूला आपने पुट किया। अब सपोज कीजिए कि आपने एक फॉर्मूला पुट किया कि जब कोई स्टॉक अपने पचास दिन के मूविंग एवरेज के ऊपर निकले तो वो बाय है, जब वो पचास दिन के मूविंग एवरेज को तोड़े तो वो सेल है, या पचास दिन के मूविंग एवरेज को तोड़ के जब वो दो सौ जाए तो वो बाय रहेगा और उसके नीचे वो सेल होगा। अब आपने एक ऐसा इंडिकेटर कोई सेट किया और आपने नेशनल स्टॉक एक्सचेंज की सारी पांच हज़ार कंपनियों पे वो इंडिकेटर डाल दिया। अब क्या होगा? अब ये होगा दिन में पचासियों कंपनी के buy sell buy sell buy sell buy sell निकलते रहेंगे, वो कस्टमर के पास जाते रहेंगे। तो सेबी ये चाहता है कि इसमें आपका ह्यूमन इंटरवेंशन ना के बराबर है। आप एक ए आई सॉफ्टवेयर के माध्यम से किसी को स्टॉक की कॉल बेचने की या सलाह दे रहे हैं तो ये बात आप उस व्यक्ति को बिल्कुल बता दीजिए कि इसका इंडिविजुअल चार्ट आपने नहीं पढ़ा है, ये आप ए आई के बेस्ड है। तो ये बिल्कुल सही बात है कि ये कंपनी की जिम्मेदारी होगी कि वो इस तरीके के चीज़ें अपनी तरफ से बताएं।
बताएं।
जैसे आप ऐसे समझ लीजिए कि जैसे गुटखे पे लिखा होता है ना स्वास्थ्य के लिए हानिकारक है, तो सेबी उसी तरीके से कह रहा है कि अगर आप कोई रिपोर्ट दे रहे हैं, हो सकता है वो ए आई की रिपोर्ट में फिर कह रहा हूं कि मशीन गलती नहीं करती, आदमी कर सकता है, हो सकता है वो बहुत अच्छी कॉल्स दे, बहुत अच्छा बहुत अच्छा रोबस्ट सिस्टम आपने बना दिया हो, लेकिन उसके बाद भी you have to right कि boss this research is backed by A I research या ए आई टूल्स या ए आई सॉफ्टवेयर।